Hi guys welcome to Baisakhi Ki Duniya. आज बनाएँगे cabbage की एक वेज रेसिपीज। तो मैंने क्या किया ना, कढ़ाई में ऑयल ले लिया, जीरा ले लिया और मिर्ची ले लिया। हम्म, आप मिर्ची को कम लेना अगर ना खाओ तो। उसके बाद मैंने प्याज ले लिया था और प्याज को अच्छे से भुनने के बाद प्याज को हम्म, थोड़ा सा उसका जो कलर रेड होने के बाद जलाना मत, बट प्याज अच्छे से भुनने के बाद उसमें थोड़ा सा उसी ऑयल में मैंने क्या किया था ना, उसमें थोड़ा सा हल्दी दे दिया था। आप चाहे तो अगर आप जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है उसको आप यूज़ करते हो तो इसी वक्त आप दे देना। उसके बाद मसाला दिया था, ये मसाला प्याज, अदरक, लहसुन, जीरा और मिर्ची का जो लाल मिर्ची होता है उसका मिक्स करके मसाला है, ग्राइंडिंग करके, और मसाला देके उसको थोड़ा सा पानी देके तब तक मसाला पकाना जब तक जो मसाला है ना वो कढ़ाई में जो ऑयल है वो ना छोड़े, तो तब तक अच्छे से मसाला पकाना। उसके बाद मैंने यहाँ पे करी पाउडर दिया था, थोड़ा सा गरम मसाला दिया था और उसको अच्छे से मिक्स अप कर दिया था <clears throat> और मसाला को अच्छे से भुना। आप चाहे तो ना ये जो cabbage की रेसिपी है, cabbage को आप चाहो तो पहले ही थोड़ा सा भुन के, भुनने के बाद थोड़ा सा उसको पहले आप भुन के रख देना, उसके बाद ये करी बना सकते हो। मैंने ऐसे ही बनाया है, ऐसे भी बहुत बढ़िया लगता है, बट बहुत ही ज़्यादा गल जाता है, तो इसीलिए आप अगर भुनोगे तो वो जो cabbage का पानी निकलता है ना, वो ज़्यादा पानी नहीं निकलेगा क्योंकि पहले ही निकल चुका होगा। इसीलिए उसके बाद यहाँ पे मैंने जो देखिए वो जो मसाला है ना वो कढ़ाई छोड़ चुका है, तो मैंने यहाँ पे टमाटर दे दिया, थोड़ा सा नमक दे दिया और <clears throat> उसके बाद टमाटर को अच्छे से मैंने भून लिया। जब तक टमाटर गल ना जाए, अच्छे से गल ना जाए, टमाटर भी अच्छे से गलना चाहिए, उसको मैंने अच्छे से पका लिया। मैंने बंद गोभी को पहले ही काट लिया था। मैंने, मैं यहाँ पे बंद गोभी और जो आलू है उसका करी बना रही हूँ। ये वेज है, ये नॉन वेज नहीं है। नॉन वेज वालों के लिए जो फिश दे के बनाते हैं वो नहीं है, ये वेज वालों के लिए। और वेज वालों के लिए ये बहुत बढ़िया डिनर रेसिपी है। रोटी के साथ भी खा सकते हो आप इसको और चावल के साथ भी आप खा सकते हो। यहाँ पे देखिए मैंने जो बंद गोभी काट के रखा था उसको मैंने अच्छे से डाल दिया, पानी से छान के उसको अच्छे से डाल दिया। और अगर आपको <clears throat> मेरी ये सब रेसिपी अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरी ये वीडियो शेयर कर देना और लाइक भी कर देना। यहाँ पे देखिए मैंने मसाले में जो गोभी है उसको मिक्स कर दिया था। मेरा मसाला थोड़ा सा ज़्यादा हो गया था। आप अगर बंद गोभी की ये सब्ज़ी कर रहे हो तो मसाला थोड़ा सा कम रखना, मेरा बहुत ज़्यादा हो गया था। <clears throat> उसके बाद मैंने आलू को भी जैसे आलू भाजा बनाते हैं ना, उसको आलू फ्राई करते हैं, उसको काट के रखा था और उसको भी उसमें डाल दिया, बंद गोभी में डाल दिया और अच्छे से मसाले में मिक्स करके उसको मैंने ढक के जो बंद गोभी से पानी निकलता है, पानी जब तक सूख ना जाए तब तक पका के मैंने पका लिया अच्छे से। और रोटी के साथ मैंने खाया था, बहुत ही बढ़िया लगा था। ये देखिए, बाय बाय गाइस, आज के लिए इतना ही।